पत्थर दिल को मौम कर देने वाला नक्स ये एक काम कर लो फिर देखो चमतकार बैं इंसान रोहेगा भीक मांगेगा आपको पाने के लिए हर तरह की कोशिस करेगा आपसे बात करने के लिए बेचैन हो जाएगा या हो जाएगी अगर आप चाते हैं पल भर में किसी को भी अपना बनाना या चाते हैं उसे अपनी मौबबत में बेचैन करना तो हमारी बताई गई इस विदी से आप किसी को भी अपना बना सकते हैं किसी को भी अपने करीब ला सकते हैं यह मुबबत में पागल करने वाला बहुती पाउर्फुल विदी है जिसको आप एक बार कर लेते हैं दोबारा करने की आवसकता नहीं है और इस विदी का कोई तोड़ भी नहीं है तो चलिए हम आपको इस विद्धी को बताते हैं कि कैसे और किस परकार से आपको इसको करना है तो सबसे पहले वब्तों आपको क्या करना है एक white plain paper ले लेना है इस परकार का चकोर plain paper ले लेना है और एक आपको marker pen लेना है ठीक है अब मारकर पैन की साइता से आपको इस पेपर के उपर एक बोक्स बना लेना है इस परकार से आपको एक बोक्स इस पर बना लेना है इस परकार से और इसमें दो खाने आपको बना लेना है अब हम इसमें दो सब्द लिखेंगे जो की बहुत ही पाउरफुल है और दिहान से देख लीजिए सबसे पहले हम इसमें 99 लिखेंगे और यहाँ आप लिखेंगे 77 ठीक है अब इसके नीचे आपको अपने प्यार का नाम लिखना है इसके नीचे आपको प्यार का नाम लिखना है ठीक है जैसे कि आपके प्यार का नाम रा दिखाए तो इस परकार से आपको अपने प्यार का नाम लिख लेना है और फिर अपना नाम अपना नाम लिखना है जैसे कि आपका नाम रोईत है तो इस परकार आपको अपना नाम लिख लेना है ठीक है अब आपको क्या करना है इस परकार से इसको मोड लेना है इस परकार से इस परकार से आपको पाच बार इसको मोड लेना है और मोरने के बाद आपको एक मंत्र हम बताएंगे जो की वसीकरण का बहुत ही पाउटफुल मंत्र है या अलबदूदू या अलबदूदू इस मंत्र को इसके उपर निन्यानवे बार बोल ला है या अलबदूदू या अलबदूदू अपने प्यार का नाम लेकर इसके उपर निन्नान बाबार इस मंत्र को बोलना है ठीक है अब इसके उपर आपको साथ बार फूप माननी है इतनी सी विदी आपको करनी है अब इस कागच का क्या करना है इस कागच को आपको इस यंत्र को आपको ले जाकर किसी भारी किसी भारी चीज के नीचे दबा कर रख देना है ठीक है इतना सा आपको कारिय करना है और इस कारिय को करने के लिए आपको नई किसी दिन नई समय और नई किसी भी टाइम आप इसको कर सकते हैं इसमें समय और दिन की कोई पाबंदी नहीं है आप इतना सा कारिया आपको करना है इस वीदियो को करते ही वह आपके वस्में हो जाएगा या हो जाएगी वह इस्तरी पुरूस आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी वह आपसे बात करने के लिए संपर्क करेगी या आप से मिलने के लिए चली आएगी